इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
नहीं, इन्होंने ये जब ये कह रहे हैं बेरी द पास्ट, उसका मतलब ये नहीं है कि कश्मीर भूल जाओ, उसका मतलब ये है तो एंगर और बिटरनेस जो होता है, जो रैंकर होता है, उसके उसको निकाल के ये मसले को हम हल करने की कोशिश करें और पीसफुली हम हल इसको कर सकते हैं। मुनासिब बात की है उन्होंने। अब बात असल ये है कि समझना चाहिए कि हिंदुस्तान का गेम क्या है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ इन टू मिनट्स। हिंदुस्तान का गेम ये है कि वो अभी आप देखेंगे अमेरिकनों के कहने पे वो कहेंगे आओ क्रिकेट खेलो, वो कहेंगे देखो ये बॉर्डर जो है ये सुनसान है, वो कहेंगे बैक चैनल टॉक्स जो है वो भी शुरू करो, और अगर आप अच्छे से करें ये बातें करते हैं तो हम ये गिलगित बल्तिस्तान का जो क्लेम है वो भी शायद हम छोड़ दें, और बीएलए और टीटीपी जो लोगों को हम हथियार देते हैं और पैसे देते हैं और जात और बलूचिस्तान और फ्रंट केपी में वो आके हमला करते हैं, वो भी हम शायद रोकते हैं। शायद हमारे फ्लैग फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस और प्रोपेगेंडा भी कम हो जाए, मगर दो शर्तों पे। एक, मकबूजा कश्मीर तुम भूल जाओ, और दूसरा, कुलभूषण यादव को हमें वापस भेज दो। और मैं को माफ़ करिए, मैं आपको एक और चीज़ बताता हूं, मगर साथ साथ हम अपनी कोशिशात, पूरी कोशिशात के मुसलमान कश्मीर को हिंदू कश्मीर बनाना, by changing the by by हिंदुओं को इंपोर्ट करके उसको सेटल करना और make it a majority Hindu state, वो हम चलते रहेंगे।
ठीक।
आपको ग्रे लिस्ट में पूरी कोशिश होगी कि हम रखेंगे और हम पूरी कोशिश करेंगे कि बाइडन को ब्लैकमेल करें कि वो आ, प्रेशर तुम्हारे ऊपर रखे कि पाकिस्तान वो कहे जो बाइडन कहता है।
हम्म। ठीक।
I am sorry, ये तो बड़ा आसान खेल है, वीव सीन इट, ये सबके सामने होना चाहिए।
हम्म।
हमारा रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, मेरे ख्याल में कहने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल ठीक।
हमने एक वादा किया था हक खुद इरादियत क्या, और उस वादे को हमने पूरा करना है, और अगर नहीं कर सकते हैं तो तारीख हमें कभी नहीं फॉरगिव करेगा।
बिल्कुल। हम्म और आज भी उधर ही खड़े हैं। बिल्कुल सही।
दूसरे लोगों को छोड़ो, तारीख और हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट हमें कभी भूलने नहीं देगी।
बिल्कुल सही। इमरान साहब, आप समझते हैं कि मसला कश्मीर को वैसे भी पहले भी कभी कोशिश की गई है ना कि जी ट्रेड करके पहले हालात बेहतर कर लिए जाएं, पहले और चीज़ों पे डिस्कशन कर ली जाए, आप समझते हैं कि मसला कश्मीर को एक साइड पर रखकर वैसे भी हम ताल्लुकात बेहतर कर सकते हैं?
देखिए, पाकिस्तान और इंडिया जो है ना, इसके ताल्लुकात जो हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि खित्ते में तरक्की की चाबी है।
लेकिन ये चाबी उसी वक्त कारगर होगी जब ये ताला पहले कश्मीर का खुलेगा। अगर आप उस चाबी से कश्मीर का ताला खोले बगैर को कोशिश करेंगे तो वो इतनी कामयाब नहीं हो सकती।
ठीक।
और जनरल कमर जावेद बाजवा ने ये जो बयान दिया है, ये जो तकरीर की है, आप ये देखें कि इस वक्त इंडिया के पेट में तो मरोड़ उठ रहे हैं।
हम्म।
ये सुपर सलार की सोच है जो उन्होंने बयान कर दी है, और ये सिर्फ एक बंदे की सोच नहीं है, ये रियासत पाकिस्तान का मौक़िफ़ है। इस पे हुकूमत और तमाम रियासती इदारे मुत्तफिक हैं। और ये जो दो दिन की कॉन्फ्रेंस या वर्कशॉप हुई है, ये सिर्फ वर्कशॉप या कॉन्फ्रेंस नहीं थी, ये पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के सामने एक अपनी नई पॉलिसी और स्ट्रेटजी दी है कि जनाब देखें, हम तो पूरी जो दुनिया में अमन के दाई हैं, हम अमन चाहते हैं और ये हमारी बात है, आप आए, हम इंडिया के साथ भी जो है ना इसी असूल पे कारबंद है, हम बिल्कुल उस तरह की कोई बात नहीं चाहते।
हम्म। हम्म। सही। लेकिन आप समझते हैं उधर से पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ सकता है?
अब सुन लें, अब समझे, इसमें सुन लें भारतीय मीडिया क्या कर रहा है।
हम्म।
जो अभी लाली साहब बात कर रहे थे ना कि वहाँ से कश्मीर से रिएक्शन आया, भारतीय मीडिया ख़ासतौर पे हिंदुस्तान टाइम्स और दूसरे उनके जो हैं अखबारात और चैनल्स, वो इस बात को कर रहे हैं कि जी शायद पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ छोड़ दिया, वो कश्मीर से पीछे हट गए हैं, कि उधर आदियत की बात नहीं की, और वो लोगों को उस तरह से प्रवोक कर रहे हैं।
हम्म। ठीक।
और क्यों? इसलिए कि उनके पास सब सिवाय ये बगले बजाने के और कोई काम रह नहीं गया।
हम्म।
लेकिन कुछ मीडिया उनका ऐसा है जो कह रहे हैं कि जनाब आपने तो फौज को बिल्कुल नॉन प्रोफेशनल कर दिया, और जो जनरल कमर जावेद बाजवा ने किया उन्होंने तो आपको दुनिया में अकेला करने की रेंज पे ले आए हैं।
सही।
अब अगर आपने इस पॉलिसी पे कोई मुस्बत काम ना दिखाया तो उसका नुकसान होगा।
बिल्कुल सही। बहरहाल लेकिन इस हवाले से एक जो चीज़ है लाली साहब, इमरान साहब, वो ज़ाहिर है कि अमेरिका की तरफ भी लोग देखते हैं इस हवाले से कश्मीर के लिए।
देखिए, पहले ये साहब हैं अमेरिकन और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के एक रिप्रेजेंटेटिव है, तो आप वो तो वही कहेंगे ना जो उनकी हुकूमत और उनका सदर कहता है। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट है। हम जानते हैं कि क्या हुआ है, modi ने क्या किया है कश्मीरियों के साथ। क्यों नहीं तुम आके उनको सैंक्शन करते हो? क्यों नहीं तुम यूनाइटेड नेशंस में जाते हो और कहते हो कि जिस किस्म की हरकतें वो कर रहा है कश्मीरी और मुसलमानों के साथ, it's worthy of sanctions. China को तुम क्रिटिसाइज करते हो, बर्मा के खिलाफ तुम स्टेप्स लेते हो, मगर जो कश्मीर में हो रहा है।
तो दोस्तों, Pakistani media डिस्कस कर रहा था भारत पाकिस्तान के रिश्ते के बारे में। Pakistani media में इस समय कुछ न्यूज़ बहुत ज़्यादा चल रही है कि बैकडोर में भारत पाकिस्तान के रिश्तों को लेकर बहुत बड़ी मतलब डील होने वाली है, अमेरिका कुछ करवाने वाला है। वैसे ही कुछ बात हिलाली ने कही। हिलाली ने इसके बाद ये भी बोल दिया कि इस डील से भारत को बहुत फ़ायदा होगा, पाकिस्तान को बहुत घाटा होगा, पाकिस्तान को कश्मीर पूरी तरह से भूलना पड़ेगा। इस तरीके की बात जफ़र हिलाली ने बोली है। तो दोस्तों, ये वीडियो में आपने देखा कि भारत मतलब ये भारत की मीडिया में इस तरीके की बातें बिल्कुल भी नहीं चल रही। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपने खुद देखा होगा भारत के मीडिया में भारत पाकिस्तान की जो बैकडोर डिप्लोमेसी बात जो मतलब पाकिस्तानी मीडिया में कुछ समय से बहुत ज़्यादा हो रही है, वो ऐसी कुछ बातें भारत की मीडिया में नहीं हो रही हैं। अब इसके पीछे मुझे पता नहीं है रीज़न क्या है, या फिर ये पाकिस्तान की तरफ से कोई प्रोपेगेंडा है, आप ही बताइए। अच्छा दोस्तों, आपको अभी एक बात और बता देना चाहता हूँ, भारत में आपको पता है कपास बहुत अच्छा होता है, बहुत बड़ी मात्रा में पैदा होता है, गेहूँ भी बहुत बड़ी मात्रा में पैदा होता है, और पाकिस्तान में इस साल कपास की फसल पूरी तरह तबाह हो चुकी है। वहाँ के व्यापारी डिमांड कर रहे हैं किसी तरीके से कपास आप बाहर से बुलवाएं, चाइना से बुलवा रहे हैं तो उसमें ट्रांसपोर्टेशन चार्ज के साथ कपास की क्वालिटी भी अच्छी नहीं है और कपास बहुत महंगा मिल रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के व्यापारियों ने डिमांड किया कि आप बॉर्डर खोलें और किसी न किसी तरीके से भारत से कपास बुलवाएं। यही कुछ शर्त अप्लाई होती है गेहूं में और यही कुछ शर्त अप्लाई होती है वैक्सीन में। आपको बता दें पाकिस्तान में जो वैक्सीन अभी जो भी वैक्सीन अवेलेबल है, रशियन वैक्सीन, चाइनीज़ वैक्सीन, उनकी कीमत 10 से बारह हज़ार तक है पर डोज। आप समझ सकते हो, इंडिया में फ्री में लग रही है सरकारी अस्पताल में, और प्राइवेट अस्पताल में ढाई सौ रुपये पर डोज का चार्ज किया गया है। तो ये हालत है पाकिस्तान की। पाकिस्तान में अभी तक वैक्सीन मतलब बाहर से ख़रीदने का कोई इरादा ही नहीं है। जो भी वैक्सीन आई है वो मुफ्त में आई है, और अब ये कुछ वैक्सीन ले रहे हैं रसिया से, जिसकी कीमत ही इतनी ज़्यादा है कि इंडिया में भी अगर वो मान लो पाकिस्तान की इकनॉमी से कंपेयर करें तो इंडिया में भी उसकी कीमत दो ढाई हज़ार रुपये पड़ जाएगी। तो भी भारत में कोई ना लगवाए कि भाई दो ढाई हज़ार रुपये खर्च करूँगा मैं कोरोना तो पंद्रह दिन में वैसे ही ठीक हो जाऊँगा। इस तरीके की मतलब चीज़ें होती हैं। तो ये है दिक्कत पाकिस्तान में। हो सकता है इन्हीं वजहों से पाकिस्तान चाह रहा है भारत के साथ रिश्ते सही करें, व्यापार होगा तो पाकिस्तान का फ़ायदा होगा, पाकिस्तान को वैक्सीन का कम कीमत में मिलेगी, कपास कम कीमत में मिलेगा, गेहूं की अगर कमी आई तो मिल जाएगा। तो हो सकता है दोस्तों ये भी कीमत हो, या पाकिस्तान की आर्मी थक गई हो लड़ लड़ के तो उनकी शक्ति ना बची हो, उनका मोराल डाउन हो गया हो, तो वो भारत से दोस्ती करना चाहते हैं। कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर लिखें। वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म।